नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel samatvamyogauchyate। आज हम बात करेंगे कपालभाति के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। कपालभाति किसे कहते हैं, चलिए जानते हैं। कपालभाति प्राणायाम या कपालभाति छह षटकर्म में से एक षटकर्म है और हठ योग में इसको इंटरनल प्योरिफिकेशन मेथड भी कहा गया है। लेकिन कुछ लोग कपालभाति को एक प्राणायाम मानते हैं, पर हमारी प्राचीन योग ग्रंथ के अनुसार जैसे हठ योग प्रदीपिका और घेरडं संहिता में षटकर्म के अंदर कपालभाति को लिया गया है या इसको प्योरिफिकेशन टेक्निक भी बोलते हैं। और जानते हैं कपालभाति का मतलब क्या है। हमारी घेरडं संहिता के अनुसार कपालभाति का मतलब है, कपालभाति दो शब्दों से मिलकर बना है, कपाल प्लस भाति। कपाल मीन्स स्कल या हेड और भाति मीन्स शाइनिंग, मीन्स सिर को चमकाने वाला, इसलिए इसको कपालभाति कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, कपालभाति कैसे करते हैं चलिए जानते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, जानते हैं कपालभाति को कैसे करते हैं, स्टेप बाय स्टेप जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं बॉडी पोस्चर कैसा होना चाहिए। जब भी, भी हम कुछ भी स्टार्ट करते हैं हमारा बॉडी पोस्चर कैसा होना चाहिए वो जानने का प्रयास करेंगे, और आपकी ब्रीदिंग टेक्निक क्या होगी, और फिर जानेंगे लास्ट में आपको कैसे प्रैक्टिस को एंड करना है। ये सब मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो शुरू करते हैं सबसे पहले आपके बॉडी पोस्चर से। आपको बैठना कैसे, आपकी स्थिति कैसी होगी, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप आरामदायक ध्यानात्मक आसन में बैठ जाइए, जैसे आप सुखासन, पद्मासन, अर्ध पद्मासन या वज्रासन, इनमें से कोई भी आसन में आप बैठ जाइए। और जैसे ही आपने इनमें से कोई भी आसन को चुन लिया, उसमें क्या करना है, आपको अपने सिर और मेरुदंड को सीधा रखते हुए बैठना है। उसमें आप बैठ चुके हैं, फिर आपको क्या करना है, दोनों हाथों से चिन्ह मुद्रा बनानी है। दोनों हाथों से चिन्ह मुद्रा बनाने के बाद आपको दोनों घुटनों पर अपने हाथों को रख लेना है और हथेलियों का रुख आसमान की ओर होगा जब भी भी आप हाथों को अपने घुटनों पर रखेंगे। और उसके बाद आंखों को धीरे से बंद करेंगे और पूरे शरीर को एक बार विश्राम देंगे अभ्यास शुरू करने से पहले। ये था आपका बॉडी पोस्चर, आपको कपालभाति के लिए करना है। अब शुरू करते हैं ब्रीदिंग टेक्निक क्या होगी, आपको कपालभाति कैसे करना है और क्या सैलिएंट पॉइंट है, तो जानते हैं। सबसे पहले आप लंबा गहरा धीमा श्वास लीजिए श्वास लेने के बाद आपको जोर देना है तेज और शक्तिपूर्वक श्वास छोड़ने पर। लगातार आपको श्वास छोड़ना है पचास से साठ बार। जैसे ही आप श्वास को बाहर छोड़ते जाएंगे आपका पेट का निचला भाग अंदर की तरफ जाएगा और प्रत्येक श्वास छोड़ते समय आपको पेट के निचले भाग को अंदर की तरफ लेकर जाना है, जितना हो सकता है उतना। और आपको ध्यान रखना है कि आपके चेहरे की मांसपेशियां एकदम शांत रहेंगी और शरीर को हिलाना डुलाना नहीं है, शरीर स्थिर रहेगा। जो पोजीशन मेंटेन करके रखी है उसी पोजीशन को मेंटेन करना है। बस आपको दोनों नासारंध्र से श्वास को तेज गति के साथ श्वास को बाहर छोड़ते जाना है। जैसे ही आप श्वास बाहर छोड़ेंगे, जो आपका लास्ट स्ट्रोक होगा उसको अच्छे से छोड़ते हुए आपको धीरे से अभ्यास को समाप्त करना है। और ध्यान रहे कि आपको सिर्फ श्वास छोड़ने पर ही ध्यान देना है और श्वास लेने की प्रक्रिया अपने आप होगी। श्वास आप अपने आप लेते जाएंगे पर आपको श्वास छोड़ते जाना है पचास से साठ बार, तो आपका एक राउंड पूरा होता है। जैसे ही एक राउंड पूरा हो जाता है आपको कुछ देर रिलैक्स करना है, दो तीन नॉर्मल ब्रीदिंग करनी है। जैसी नॉर्मल ब्रीदिंग हो जाए फिर दोबारा आप श्वास लेंगे, मीन सेकेंड राउंड के लिए। और जो बताया कि आपको फोर्सफुल एक्सहेलेशन करते जाना है दोनों नासारंध्र से, फिर वो आप करते जाएंगे। फिर ऐसे ही आपका थर्ड राउंड भी पूरा हो जाए। जैसे ही आपके तीन राउंड पूरे हो गए, पर याद रखना है कि आपको अपने आप को तनाव में नहीं डालना है, एकदम सहजता के साथ आपको अभ्यास को करना है। पूर्ण रूप से आपको अभ्यास को करते जाना है, कोई भी आपके मन में आपके शरीर में तनाव नहीं होना चाहिए। जैसे ही आपके तीन राउंड पूरे हुए आपको अपने श्वास प्रश्वास को सामान्य करना है, शरीर और मन को विश्राम देना है। जैसे ही आपने कुछ देर अपने आप को विश्राम दिया, फिर उसके बाद पामिंग के द्वारा अपनी आंखों को खोल लेंगे। ये था आपका कपालभाति का तरीका कि आपको कपालभाति कैसे करना है। इन चीजों को आपको याद रखना है कपालभाति करते वक्त। अब आगे बढ़ते हैं। आप पिक्चर में भी देख सकते हैं इसमें किस तरीके से आप बैठे हुए हैं, आपका क्या मूवमेंट हो रहा है, आपका ब्रीदिंग का और एब्डोमिनल मूवमेंट क्या हो रहा है। जब आप श्वास लेते हैं तो आपका पेट बाहर की तरफ आता है, जब भी, भी आप श्वास छोड़ते हैं पेट अंदर की तरफ जाता है। इसमें बस आपको इतना ही ध्यान रखना है। जब भी, भी आप प्रैक्टिस को स्टार्ट करेंगे अच्छे से आपको श्वास लेना है। श्वास लेने के बाद आपको पचास से साठ बार श्वास को बाहर छोड़ते जाना है और उस समय आपका पेट अंदर की तरफ जाएगा। ये आप पिक्चर में भी देख सकते हैं। इस तरीके से आपको कपालभाति का अभ्यास करना है। अब आगे बढ़ते हैं, जानते हैं उसके फायदे क्या होंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये है कपालभाति के कुछ फायदे।
कपालभाति हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को क्लेंस करता है, मीन्स उसको साफ करता है। जो हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है उसको अच्छे से साफ करता है, जो हमारी नस नाड़ियां हैं उसको स्ट्रेंथन करता है और हमारे लंग्स के कार्य को भी इम्प्रूव करता है, उसके फंक्शन को भी इम्प्रूव करता है। और ये उन लोगों के लिए बहुत ज्यादा अच्छा है जो इन बीमारियों से ग्रस्त हैं, जैसे जिनको अस्थमा है, ब्रोंकाइटिस है, साइनसाइटिस है या एलर्जिक राइनाइटिस है, उनके लिए भी बहुत ही अच्छा अभ्यास है कपालभाति। और ये बहुत ज्यादा हेल्प करता है स्ट्रेस, टेंशन और एंजाइटी को कम करने में। नेक्स्ट है कि ये उन लोगों के लिए भी बहुत ही लाभदायक है जिनको मोटापा है, कब्ज है या मधुमेह वाली समस्या है, उनके लिए भी कपालभाति बहुत ही अच्छा अभ्यास है। और यह हमारे शरीर में से विषैले पदार्थ को बाहर निकालता है और जिस वजह से हमारा जो एजिंग प्रोसेस है वो बहुत धीरे होता है और यह हमारे स्किन में भी ग्लो लेकर आता है। जब हम अंदर से अपना आप शुद्धिकरण कर लेते हैं तो यह हमारे बाहर से भी दिखता है, इस वजह से हमारे फेस पे ग्लो आता है। ये थे कुछ फायदे आपके कपालभाति के। अब आगे बढ़ते हैं, कॉन्ट्राइंडिकेशन जानते हैं, सावधानियां जानते हैं कपालभाति की है क्या। सावधानियां क्या है कपालभाति की। कपालभाति उन लोगों को नहीं करना चाहिए जिनका उच्च रक्तचाप, हृदय संबंधी कोई रोग, अल्सर, हर्निया या मिर्गी जैसे दौरे पड़ते हैं, उन लोगों को इस अभ्यास को बिल्कुल भी नहीं करना, उन्हें अवॉइड करना है इस अभ्यास को। और जिनका अभी तुरंत तुरंत ऑपरेशन हुआ है, पेट का ऑपरेशन हुआ है, तो उन लोगों को भी इस अभ्यास को अवॉइड करना है। जो लोग इस अभ्यास को नहीं कर सकते वो उसके बदले अनुलोम विलोम प्राणायाम को बहुत आसानी पूर्वक कर सकते हैं, उनको उतना ही फायदा मिलेगा। तो आप कपालभाति नहीं कर रहे तो आप अनुलोम विलोम का भी अभ्यास कर सकते हैं। तो बस जिन लोगों को मना है उन लोगों को नहीं करना और सभी लोग इस अभ्यास को आराम से कर सकते हैं। ये थी आपकी कपालभाति की सावधानियां। ये थी कुछ बातें कपालभाति के बारे में। कपालभाति है क्या, कपालभाति की टेक्निक क्या है और कपालभाति के फायदे क्या है, उसकी सावधानी क्या है, ये कुछ बातें मैंने आपको इस वीडियो में बताई हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो कृपया करके मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी जरूर कीजिए। आगे और भी नई वीडियो लेकर आते रहेंगे हम आपके लिए। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो।